नमस्कार दोस्तों, और आज बहुत ही क्विकली मैं तीन रीजंस बताऊंगा आपको कि अगर आपको लगता है कि Google Pixel 4a क्यों नहीं लेना चाहिए 2022 में, तो शायद ये तीन रीजंस हैं जो आपको ध्यान में रखना है। और इन तीन रीजंस की वजह से नहीं लेना है ये नहीं बोल रहा हूँ मैं, बट ये तीन रीजंस आपको दिमाग में रखना है अगर आपको ये थोड़ा सा भी डाउट है अपने दिमाग में कि क्या 2022 में Pixel 4a worth it है। देखिए, मैं तो whole and heart and soul से सपोर्ट करता हूँ Pixel 4a को as far as the device is concerned, but फिर भी just to be transparent, just to be you know clear, मेरे पास काफ़ी मैसेजेस आए हैं कि क्या 2022 में really this is worth it. तो हाँ, शॉर्ट में तो आंसर मेरा येस है, but even then you know दो तीन चीज़ें हैं जो आपको मैं बता दूंगा मेरे हिसाब से, जो कि इसके अगेंस्ट जाती है 2022 में, जो कि आप अगर कोई दूसरा फ़ोन कंपेयर कर रहे हैं इस फ़ोन से तो आपको शायद हेल्प करेगा to decide whether this is the right phone for you और नॉट. सबसे पहली चीज़ इसका स्क्रीन। अब स्क्रीन पहली चीज़ तो छोटी है, दूसरा इसका 90 हर्ट्ज, 120 हर्ट्ज हाई फाई स्क्रीन नहीं है। It is absolutely usable, बहुत ही बढ़िया इसका स्क्रीन काम करता है, कोई भी आपको इसमें लैग्स या इश्यूज महसूस आपको नहीं होने वाले हैं। But like I said, just to be transparent and clear, this screen is not a high resolution या high refresh rate वाला स्क्रीन, और साइज़ भी ऑफ कोर्स इसका काफ़ी छोटा है as compare to recent phones. तो अगर आपको फ़ोन की स्क्रीन साइज़ या स्क्रीन रेजोल्यूशन या आपका जो रिफ्रेश रेट है उससे आपको काफ़ी फ़र्क पड़ता है, तो आपके लिए Google Pixel 4a नहीं है। दूसरी चीज़ इसका बैटरी। अब ये since the phone overall dimension जो फ़ोन का है वो आप देख सकते हो काफ़ी छोटा है, तो ऑफ कोर्स ये ऑब्वियस सी बात है कि इसके अंदर जो बैटरी होगी वो भी कंपेरेटिवली छोटी होगी। तो अगर आप 4000 एम एच, पैंतालीस सौ एम एच या इवन पाँच हज़ार, छः हज़ार एम एच की बैटरी एक्सपेक्ट कर रहे हो या उस तरह की बैटरी लाइफ एक्सपेक्ट कर रहे हो तो Google Pixel 4a आपके लिए नहीं है। हाँ, एक दिन की बैटरी लाइफ आपको मिल जाएगी अगर आप डिसेंटली यूज़ करते हो, पावर यूज़र नहीं हो तो आपको एक दिन की लाइफ मिल जाएगी, which is absolutely fine. Because होता क्या है, सिंस इसका screen is not a high refresh rate screen, तो आपको एक दिन की लाइफ इस बैटरी में मिल जाती है। ऑल्दो इसका बैटरी कंपेरेटिवली छोटा है, बट मैं फिर से कहूँगा सिंस ओवरऑल फुटप्रिंट फ़ोन का इतना छोटा है, आप देख सकते हो वन हैंडेड यूज़ के लिए ये परफेक्ट है, तो इतने छोटे से फ़ोन में ऑफकोर्स बैटरी लाइफ कहीं ना कहीं छोटी होना लाजमी है। तीसरा जो पॉइंट है मेरे पास वो शायद कहीं ना कहीं आपको थोड़ा सा शॉक कर दे, वो है इसका कैमरा। अब ये नहीं कहता हूँ मैं कि कैमरा बकवास है, camera is one of the best in the market even in 2022 mind you, but the only little issue I see is अगर आपको मल्टीपल कैमरा सिस्टम से प्यार है, अगर आपको वाइड एंगल भी चाहिए या टेलीफोटो चाहिए या I don't know maybe macro चाहिए या ब्लैक एंड वाइट सेंसर चाहिए, वो सब जो है हाई फंडा चीज़ें, वो सब ताम झाम आपको Pixel 4a में नहीं मिलने वाला। Pixel 4a is just a single lens camera phone which is right there on the top. Quality wise देखिए कोई भी कमी नहीं है, बट हाँ it's just a single lens. तो अगर आपको मल्टीपल लेंसेज चाहिए वो आपको Google Pixel 4a में नहीं मिलने वाला है दोस्तों। तो ये तीन जो पॉइंटर्स हैं मुझे लगता है कि आप लोगों को ध्यान में रखना चाहिए और it is for you to decide इन तीन पॉइंट्स के बावजूद भी क्या Pixel 4a आपके लिए वर्थ है। अब ये तीन पॉइंट्स मेरे लिए पर्सनली आप पूछेंगे तो मुझे इतना फ़र्क नहीं पड़ता है, ना मुझे बड़ी बैटरी से इतनी मोहब्बत है, ना मुझे हाई रिफ्रेश रेट स्क्रीन चाहिए था। सो मुझे पता था वो चीज़ें इस कैमरा फ़ोन में, इस फ़ोन में मुझे मिलने नहीं वाली है। But even then, I bought the Pixel 4a because I believed in the cameras, I believed in the simple operating system, pure Android experience, and of course, I bought it for the regular Android updates by Google. तो ये छोटा सा वीडियो था, अगर आपको लगता है ये वीडियो आपको हेल्प करेगी तो ज़रूर एक लाइक छोड़ दीजिएगा। नए हैं इस चैनल में तो वेलकम है आपका, स्वागत है। सब्सक्राइब कर लीजिएगा या consider subscribing at least so that ऐसा कंटेंट आपको फ्यूचर में मिलता रहे। इसी के साथ इस वाले वीडियो को करूंगा मैं यहीं पे अंत और मिलूंगा बहुत ही जल्द एक और नए वीडियो में दोस्तों। नमस्कार।